पेड़ पौधे हमें ऑक्सीजन देते हैं, लेकिन जब बात पीपल के पेड़ की आती है तो थोड़ा विचार करना पड़ जाता है, और ख़ासकर तब जब यह घर में या घर की छत पर अपने आप उग जाता है। हेलो एवरीवन, Aarzoo ek khwaish में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक पीपल के पेड़ को लेकर है। घर में या घर की छत पर पीपल उगाए तो क्या करना चाहिए? वैसे तो पेड़ पौधों से हमें ऑक्सीजन मिलती है, इसलिए जितने ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे हों उतने हमें लगाने चाहिए। वातावरण में साफ शुद्धता बनी रहती है, ऑक्सीजन हमें मिलती है और इसी से हमें जीवन मिलता है। और घरों में हम आमतौर पर पेड़ पौधे लगाते भी हैं, किंतु जब बात पीपल की आती है तो थोड़ा विचार इसलिए करना पड़ जाता है कि पीपल का पेड़ जिसमें ब्रह्मा जी का वास है और धर्म ग्रंथों में पीपल की पूजा अर्चना करने का विधान भी बताया गया है, किंतु पीपल केवल मंदिर के आसपास या किसी खुले स्थान पर ही होना चाहिए। लेकिन ये एक ऐसा पेड़ है जो बिना किसी बीजारोपण के अपने आप हो जाता है, कहीं भी कभी भी। शास्त्रों की माने तो पीपल के पेड़ की छाया घर पर नहीं पड़नी चाहिए, ना ही घर में होना चाहिए। ऐसा होने पर घर गृहस्थी में कलह क्लेश, वैवाहिक जीवन अस्त व्यस्त, ये सब चीज़ें हो जाती हैं। कम शब्दों में कहा जाए तो नकारात्मक ऊर्जा का घर में प्रवेश होता है, जो घर गृहस्थी के लिए किसी भी लिहाज से ठीक नहीं है। क्योंकि पीपल में ब्रह्मा जी का वास है, पीपल को यूं ही नहीं काटना चाहिए, दोष लगता है। घर में या छत पर पीपल उगाए तो पीपल को हमेशा रविवार के दिन ही काटना चाहिए। इसके लिए क्या विधि है, बहुत अलग तरीके से यूं ही नहीं काट देना चाहिए। इसके लिए हमें पहले पीपल को आमंत्रित करना होता है। तो ये हमें कैसे करना है, देखें। जिस रविवार को पीपल का पेड़ हटाना है, जिस दिन आपको हटाना चाहते हैं, उससे एक रविवार पहले, मीन्स एक हफ्ते पहले रविवार को पीपल के पास जाएं, पूजा धूप दीप करके उनके सामने हाथ जोड़कर उन्हें उनके स्थान से हटाने का कारण बताएं कि आप वहां उन्हें नहीं रख सकते, इसलिए आप उनसे क्षमा मांग रहे हैं। क्षमा मांगकर आज्ञा भी मांगिए।
आमंत्रित करिए कि मैं अगले रविवार आकर आपको यहाँ से हटाकर किसी सुरक्षित स्थान पर रोपण करूँगा। ऐसा कहते हुए पीपल से माफ़ी मांगिए कि इस बीच मुझसे कहीं कोई भूल चूक हो जाए तो मुझे क्षमा करें और अपना आशीर्वाद मुझ पर बनाए रखें। फिर अगले रविवार माली द्वारा, खुद ने नहीं काटना है, माली द्वारा बहुत आदर सम्मान के साथ पीपल को जड़ से निकालकर कहीं सुरक्षित स्थान पर रोपित कर दें और नमस्कार कर क्षमा मांग कर घर आ जाएं। पीपल हमें ऑक्सीजन देता है, इसलिए पीपल को यूं ही काटकर कहीं भी नहीं फेंकना चाहिए, किसी दूसरे स्थान पर लगा देना चाहिए ताकि आपको इस कृत्य का भागी ना होना पड़े, इसके आपको दुष्परिणाम ना भोगने पड़े। आज की इन्फॉर्मेशन में इतना ही। आपको मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताया कीजिए, और आप कौन सी वीडियोस किस टॉपिक पर वीडियोस चाहते हैं ये भी आप बताया कीजिए, ताकि मैं आपके अकॉर्डिंग ही वीडियोस टॉपिक्स लेके आ सकूं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेशन आपको रेगुलरली मिलती रहे। तब तक के लिए जय जिनेंद्र, जय गुरुदेव।